संजीव्नी हस्पिताल बाल एवं शिशुरोग जन्रिल सर्जरी प्लास्टिक सरजरी नियूरोऽ स रिखर नेट्र रोग फिजियो थैरपी स्री एवं प्रस्तूती रोग विद्य एवं शुगर रोग हड़ी एवं जोड रोग कार्डिव लोजी दन्त रोग एमरज सी उसे मन नाम है आई सीओं आम आद्वी पार्टी सत्ता का सुख भोगने के लेनी आई और इसलिए आम आद्वी पार्टी के अंदर सिर्फ और सिर्फ वेवस्ता बदलने के लडाई लड़ी जाती है यह जो बसंती रंग का सम्मान मुझे भी दिया गया है यह शहीद आज़ा भगत सिंग का रंग है लाखों वीरों ने शहादत दी थी कि मुस्कुरातावा हिंदुस्तान होगा जिक्षित हिंदुस्तान होगा विक्षित हिंदुस्तान होगा बारुजगार हिंदुस्तान होगा हस्तवा किसान होगा कदम के से कदम मिलाके चलती हुई बहने होंगी प्रन्तों पचेहतर साल के अंदर ना किसान तरक्की कर पाया ना स्कूल ना हॉस्पिनल ना बिजली ना पानी ना रोजगार मैं आप सबसे पूछता हूँ जिन सरकारी स्कूलों के अंदर आपके बैचे पढ़ रहे हैं क्या आपको लगता हूँ आपके काबिल है वो अच्छे स्कूल है ऐसा किसी के मन के अंदर बात है राजनेताओं ने मिलकर दुकाने खुलवादी प्राइवेट स्कूलों की और सरकारी स्कूलों के हालत बद से बदतर करते जान बचाने के लिए जो हॉस्पिटल होने चाहिए जो डिस्पेंसरी होने चाहिए या तो dispensary और hospital है नहीं हैं तो doctor नहीं है doctor है तो medicine नहीं है और ये वेवस्ता हारियाना सहित पूरे देश के अंदर ये हालात बना कर रखे गा ना 24 गंटे बिजली मिलती है ना पानी मिलता है हारियाना जैसे परदेश के अंदर 34% बेरोजगारी है ये भारत सरकार के आंखड़े मेरे आंखड़े नहीं है यानि कि हारियाना में 18 वर्स से लेके 60 वर्स तक के आयू का हर तीस्रा वेक्ति बेरोजगार है अगर मैं 18 से 28 वर्स के योग की बात करता हूँ तो 80% योग बेरोजगार है हारियाना Public Service Commission के खटर साब के सरकार के दोरान 25 बार पेपर लीक हुए एक युवक जो पूरी जिंदगी मेहनत करता है डिगरी अर्ण करता है और मन के अंदर सपने से जोता है कि मैं फुला अबसर बनूँगा पेपर लीक होने के वज़य से वो ओवरेज हो जाता है किस ट्रॉमा से वो वेक्ति गुजरता है वो खुद वो बच्चा नोजवान जानता है या उसके माबाप जानता है हार्याना के अंदर बिरूजगारी बढ़ने के वज़ह से युवक या तो नशी के रस्ते पे चल पड़ा है या अपराद के रस्ते पे चल पड़ा है या डिप्रेशन का सिकार हो रहा इन वेवस्ताओं को बदलने की जिरूरत है दिल्ली के अंदर आम आद्मी पाटी के सरकार आई भारा सरकार सिक्षा पे तोने तीन परसेंट पैसे करस्ती है दिल्ली सरकार ने 26 परसेंट खर्च करना शुरू किया जो भीम राओ बाबा साब आम मेटकर का एक सपना था कि हिंदुस्तान सिक्षित होगा तो हिंदुस्तान विक्षित होगा जिन्होंने कहा था हर बच्चे को सिक्षा लेने चाहिए उस सपने को पूरा करने का काम आमादी पार्टी के रास्टे स्योज करविंद के इजरिवाल जी ने किया अच्छे हॉस्पिल बनाए कानून बनाया कि दिल्ली की सड़क पे हिंदुस्तान से कोई भी विक्ती आए भागवान ना कर अक्सिडेंट हो जाए एक रुपा लगो सू करोड रुपे लगो सारा खर्चा दिल्ली सरकार देती है सारे देश की महिलाओं को वहाँ पे बस यात्रा मुफ्ती सारे बुजर्गों को तीर्थ यात्रा मुफ्ती ये सारे काम हर्याना के अंदर भी हो सकते थे अगर एक इमानदास सरकार होती यहां का तो मुख्यमंत्री इस परदेश के किशानों को आतंकवादी कहता है इनकी जड़े चीन मेर पाकिस्तान के अंदर बताता है जिस जिस निगा निगम की मैं बात करूँ गोटालों पे गोटाले हैं सिर्षा के अंदर 152 दिन आमादी पाटे के जिला धक्ष लगतार धन्ये के उपर बैटे कि 80 करोड पे सोंद्रे करन का आये थे कहां गए क्यों कांड़ा साब के चुनाव के अंदर लगा दे गए क्यों नई सिर्षा के लोगों को पता चलता अब ये फ्रीदाबाद के अंदर 200 करोड रुपे का काम हुआ इनी पेपरों के अंदर हुआ और पेपरों में पेमेंट कर दी आमादी पाटे ने लगा तार उसका विरोध किया तो ठेकेदार को गिरफतार किया फिर हमने विरोध किया के चुड़ियों पहलो तुम अगर इसके अंदर मिले विया धिकारियों को और राजनेताओं को जिन्हेंने माल लखाया है उनको जेल के पीछे नहीं पुचा सकते तो इसका मतल माल मुक्य मंत्री के घर पे गया तो एक चीफ इंजिनेर को गिरफतार किया आज भी खटर साब के मंत्राले के अंदर कौन से मंत्री का उनको आशिरवात था वो पैसा कौन से मंत्री के घर पे गया आज तक उस बात का खुलासा यह नहीं कर पार UPSC के अफसरों पर जब हर्यान परदेश Public Service Commission के अफसरों के उपर जब रेड होती है चैट विदान सबाब में गूझती है के पांच करोड़ उपर मुख के मंत्री का रहे लेका अंदर गए यह बच्छों की नोक्री से खिलवार ना बिजली देना ना पानी देना इनकी नियत खराब है क्योंकि यह पैसे खाते है आम आद्वी पार्टी राजा के बेटे को राजा नहीं बनाती है आम आद्वी पार्टी हम सब के बीच में से एक मुबाइल की दुकान पे काम करने वाले मेकैनिक से पंजाब का मुख्य मंत्री हरवाती है एक धाबे वाले से चंदिकड के मेर को हरवाती है एकाटो रिक्षा ड्राइवर वाले से बड़े-बड़े मंत्रियों का हरवाती है बाबा साब के सविधान को सही माइने में अर्विंद केजद्रिवाल ने पालन किया कि अब पचेहतर साल बीद गए ये छोड़ दो कि मंत्री का बेटा मंत्री बनेगा विधायक का बेटा विधायक बनेगा एक ही खांदान को मुक्य मंत्री बी चाहिए एक ही खांदान को संत्री बी चाहिए एक ही खांदान को विधायक बी चाहिए और सांसद बी चाहिए ये सब जनता के बीच के अंदर होना चाहिए और इस सूच को लेके अब चाहते हैं लोग हर्याना में भी केजरिवाल 29 मई को कुरक्षेत्र में आप बदलेगा हर्याना रेली को संबोधित करने के लिए मानिय अनुभिंद केजरिवाल जी आ रहे हैं मैं आपको निमंत्रान देता हूँ एक बात और बताऊंगा 29 मई को वट सावत्री का वर्थ है और 29 मई को एक तिथी घटने के कारन सूमवती अमावस है आप ब्रहमस रूवर के तटपे जाएंगे तो 17 गुना फल बिलता है वहाँ पे हम हर्याना को बदलने की बात करेंगे अर्विंद केजरिवाल जी को सुनेंगे कैसे हर्याना में बेहितर रूजगार मिले कैसे किसान का संबान हो कैसे अच्छे होश्प बने कैसे 24 गंटे बिजली पाने मिले कैसे अच्छे स्कूल बने और उसके साथ साथ आप परिवार के साथ वहाँ पर आएं तो आपको ब्रहमस रूर में सनान करने का फल भी मिलेगा तो मैं आज आप सब को अमंतरित करने के लिए यहाँ पर आया हूँ आज आप सब ने इतनी बड़ी संक्या के अदर यहाँ पर पहुँचके इस कारिकरम को आईजित किया मैं आपको साथ वहाँ दे रहा हूँ मंच पे हमारे लीडर बहुत दूर दूर सा है उनका भी मैं आभार विक्त करता हूँ जै हिंद जै भारत